कहां गायब हो गई मुख्तार की पत्नी? क्या विदेश भाग गई अफशां अंसारी? इनाम बढ़ाने के साथ साथ अब लुकआउट नोटिस भी हुआ जारी। उत्तर प्रदेश में अपराधियों के बुरे दिन चल रहे हैं। जहां पहले यूपी सरकार का एक्शन अतीक के परिवार पर चल रहा था, तो वहीं अब यूपी सरकार और पुलिस के निशाने पर Banda Jail में बंद मुख्तार अंसारी का परिवार आ गया है। बल्कि कई मामले में फरार चल रहे मुख्तार अंसारी की पत्नी अफशां अंसारी पर पुलिस का शिकंजा कसता भी जा रहा है। इसी बीच अफसा पर गाजीपुर और मऊ से 75,000 का इनाम घोषित होने के बाद एक और बड़ा एक्शन हो गया है। जी हां, पुलिस ने अफसा के खिलाफ अब लुकआउट नोटिस जारी कर दिया है। दरअसल पुलिस को अफसा के विदेश भागने की आशंका है। बताया जाता है अफसा मऊ में गैंगस्टर के मामले में वांछित है और अभी कुछ दिन पहले ही अफसा के खिलाफ गाजीपुर पुलिस ने इनाम की राशि 25,000 से बढ़ाकर 50,000 कर दी थी, जबकि मऊ पुलिस ने भी अफसा के खिलाफ 25,000 का इनाम घोषित कर रखा है। जानकारी के मुताबिक मुख्तार अंसारी के जेल जाने के बाद उसके कामों को पत्नी अफशां अंसारी चलाती है। पुलिस जांच में सामने आया है कि अफशां अंसारी ने मऊ में विकास कंस्ट्रक्शन के जरिए संचालित फर्म बनाकर फर्जीवाड़ा किया था। इसी मामले में मुख्तार की पत्नी और अफसा के दोनों भाइयों समेत 5 लोगों के खिलाफ केस भी दर्ज हुआ था।
Afsa Ansari है वो हमारे यहाँ से दो मामलों में वांछित हैं। एक 2021 में थाना नंदगंज में मुकदमा लिखा गया था, उसमें वांछित है, और एक अभी इसी वर्ष लिखा गया है थाना कोतवाली में, जिसमें एक विकास कंस्ट्रक्शन नाम की कंपनी थी, जिसमें इन्होंने अवैध तरीके से डायरेक्टरशिप ली थी और जो उसके मूल डायरेक्टर थे उनको अपने बाहुबल के आधार पर और आपराधिक क्रियाकलापों के आधार पर उन्हें डिस्पोजेस करके और उस विकास कंस्ट्रक्शन के नाम से बहुत सी व्यावसायिक गतिविधियां इनके द्वारा विभिन्न जगह की जा रही हैं। उसी में इनके ऊपर अभियोग पंजीकृत किया गया था, जिसमें ये इस समय 50,000 की इनामी है जनपद गाजीपुर से।
अभी भी फरार है सर?
अभी भी फरार हैं, ये यहाँ से भी वांछित हैं और मेरी जानकारी में आया है थाना जनपद मऊ में भी ये गैंगस्टर एक्ट में वांछित हैं और वहाँ से भी इनामी है।
मऊ के सीओ सिटी धनंजय मिश्रा ने बताया कि 2 दिन पहले मऊ पुलिस ने अफसा पर 25,000 का इनाम घोषित किया था और उसके बाद अब लुकआउट नोटिस भी जारी हुआ है और इस नोटिस को सभी सीमाओं और एयरपोर्ट पर भेजा जाने लगा है।
जो जमीन ली गई थी वो गलत तरीके से ली गई थी। अनुसूचित जात की जमीन गरीब आदमी की भी अपने माफियागिरी के आधार पर इन्होंने ध्वंस करके उसको भी उसमें घेर लिया था। तो ये जब प्रशासन को पता चला तो उसकी जांच हुई, उसमें गलती पाई गई तो अभियोग पंजीकृत हुआ। उसी के आधार पर इनके विरुद्ध, Afsa Ansari के विरुद्ध दक्षिण टोला थाने में गैंगस्टर का अभियोग पंजीकृत हुआ, जिसमें फरार हैं लगातार। इनके विरुद्ध माननीय न्यायालय द्वारा NBW और 82 की कार्रवाई जारी की गई है, लेकिन उन्होंने सरेंडर नहीं किया।
ये Mafia Mukhtar Ansari की पत्नी है और ये बड़े कनेक्शंस हैं इनके, तो इसलिए कहीं बाहर नहीं चली जाए तो यहाँ से रिक्वेस्ट किया गया था। तो हमारे पुलिस अधीक्षक महोदय के पत्राचार के आधार पर इनके विरुद्ध लुकआउट सर्कुलर जारी हुआ है कि कहीं दूसरे देश में न भाग जाए।
Afsa Ansari पर कोतवाली थाना क्षेत्र में 406, 420, 506 के तहत मामले दर्ज हैं। अफसा पर गजल होटल लैंड डील के अलावा नंदगंज में सरकारी जमीन को कब्जा करने का आरोप है। पुलिस रिकॉर्ड में अफसा अंसारी IS 191 gang की सदस्य के तौर पर चिन्हित भी है। आपको बता दें, जहां एक तरफ पुलिस अफसा अंसारी की तलाश कर रही है, तो वहीं दूसरी तरफ Banda Jail में बंद मुख्तार अंसारी काफी डरा हुआ है। सूत्रों की माने तो अतीक और अशरफ की मौत के बाद से ही मुख्तार अंसारी को भी अपनी हत्या होने का डर सताने लगा है। तो इसी बीच अब अफसा की तलाश के लिए पुलिस ने एक्शन तेज कर दिया है, जिसके बाद मुख्तार अंसारी के साथ साथ उसके परिवार की भी टेंशन और ज्यादा बढ़ गई है। इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।